देखिए, मुझे ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आती है जब कोई भी रिटेल ट्रेडर्स को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करता है। और मैं मार्केट में बार-बार देखता हूं, जो भी बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, जो भी बड़े इंस्टीट्यूशनल प्लेयर्स हैं, जो भी बड़े-बड़े ट्रेडर्स हैं या जो भी बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं, सब अपने रिसर्च पेपर से, अपनी एनालिसिस से हम जैसे रिटेल ट्रेडर्स को, आपको, मुझे, beginner ट्रेडर्स को, beginner investor को हमेशा बेवकूफ बनाने का ही काम करते रहते हैं। और ये रिपीट मोड में चलता रहता है। क्यों चलता रहता है? क्योंकि उनको पैसा ही आपसे कमाना है। जो 90% लोग लॉस कर रहे हैं ना, उन्हीं से, उन्हीं से वो पैसा लेते हैं, उनके पॉकेट में से पैसा वो अपने अकाउंट में डालते रहते हैं और बाद में ये बताते हैं कि हम तो सही बात करते हैं, हमें तो पैसा, हम तो पैसा कमा रहे हैं, पता नहीं कहां से पैसा आ रहा है, पता नहीं कहीं से पैसे नहीं आ रहे हैं। वो आप जैसे, मुझ जैसे नए रिटेल ट्रेडर्स को क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं गलत चीजों में, गलत बातें बता के, जिससे आप इन्फ्लुएंस हो जाते हैं और गलत काम करते हैं। इसी तरीके का, इसी तरीके का बहुत बड़ा सा एक फैलाया जा रही है गलतफहमी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड। मैं बताता हूं, सारे बड़े प्लेयर्स, सारे बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन, JP Morgan हो गए, कोई बड़ा इन्फ्लुएंशियल ट्रेडर हो गया, सब लोग अपनी एनालिसिस में आजकल बताएं क्या कर रहे हैं। जो भी ऑप्शन सेलर है बड़े बड़े, वो क्या कह रहे हैं, अब आने वाला है मार्केट में Recession, अब मार्केट गिरने वाला है। याद रखिए ये लीप ईयर है, लीप ईयर में ही Recession आता है, मार्केट गिर जाता है, ढह जाता है। ये सारी बातें आपको बार-बार सुनने को मिलेगी, मैं आपको झूठ नहीं बोल रहा हूं, आप जाके चेक कर लीजिए, किसी भी बड़े इंस्टीट्यूशनल प्लेयर की बात, रिसर्च पेपर उठा लीजिए, किसी बड़े आदमी इन्वेस्टर की बात सुन लीजिए, या फिर आप अपने ही इंस्टाग्राम पे जाके बड़े-बड़े लोगों के जो ऑप्शन सेल करते हैं ना, उन लोगों की बातें सुनिए। सब यही कह रहे हैं, अब इस साल मार्केट गिरने वाला है, तैयार रहिए, होने वाली है कोई बड़ी गिरावट। देखिए, मैं सच्चाई बताता हूं आपको, ये लोग क्या कर रहे हैं वो मुझे मतलब नहीं है, लेकिन यही वो लोग हैं जो लोग फैलाते हैं ये सारी अफवाहें, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड बातें, और उन बातों से प्रभावित होकर आप करते हैं गलत काम, गलत डिसीजन लेते हैं और आपको हमेशा लॉस होता रहेगा, क्योंकि आप इन्हीं लोगों की बातें सुनते आते हैं। न्यूज चैनल भी यही बोलेगा, बड़े-बड़े रिसर्च पेपर भी यही बोलेंगे, और वो काम कभी होगा नहीं। दिमाग में बैठा लीजिए, रिटेल ट्रेडर्स को बहकाने की बातें यहां हमेशा चलती रहेंगी, क्योंकि रिटेल ट्रेडर्स के ही जेब से ये लोग पैसा काट के अपने अकाउंट में डालते हैं। तो ध्यान दीजिए, ये जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं ना, जो बड़ी-बड़ी बातें करते हैं कि ये दिख रहा है, बबल बना हुआ है, मार्केट गिरने वाला है, मार्केट गिरेगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कोई मार्केट नहीं गिरेगा, लेकिन जब वो कह रहे हैं तब मार्केट बिल्कुल नहीं गिरेगा, तैयार रहिएगा। इस साल भी मैं कहता हूं, इस साल भी, क्योंकि ये Recession Recession की बात हो रही है, इस साल भी ऑल टाइम हाई फिर से टच होगा। अभी नहीं होगा तो यूएस का इलेक्शन है नवंबर में, उस समय होगा, लेकिन मार्केट ऑल टाइम हाई इस साल तो टच और करेगा, अभी और ऊपर जाएगा। और 2025-26 में जब ये लोग कहने लगेंगे ना अब मार्केट भाई अब स्टेबल हो गया, अब स्टेबल, तब मार्केट गिर जाएगा।
क्योंकि इन लोगों का काम है आपको बेवकूफ़ बनाना। ये सारे लोग बताते रहेंगे कि मार्केट गिरने वाला है, नहीं गिरेगा। ऐसे ही मैं आपको बड़ा सटीक एग्जांपल देता हूं। देखिए, आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट किए होंगे तब जब बॉलीवुड के सितारे, जब टीवी पे ढेर सारे ऐड, जब न्यूज़पेपर में ढेर सारे ad, crypto brokerage, crypto brokerage firms, ये क्रिप्टो वो क्रिप्टो, डॉजी कॉइन, पता नहीं कौन कौन फलाना ढकाना, कौन कौन से कॉइन आ गए दुनिया में, सब लोग एक दूसरे का प्रमोशन कर रहे हैं, सब सारे न्यूज़ चैनल यही बता रहे हैं अब तो क्रिप्टो बूम आ गया है। और उस दिन से मैं आपको बताता हूं, उस दिन से जब से आपने एक्चुअली मार्केट में क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट किया होगा ना, मार्केट इस समय 50-60% आपका पोर्टफोलियो डाउन होगा और वो कभी नहीं निकलने वाला है। आप सोचते मत रहिए कि कभी वो 100-200% का रिटर्न दे देगा, नहीं, क्रिप्टो करेंसी टुवर्ड जीरो ही जा रही है और जाएगी भी, क्योंकि यही तरीका है। जब भी कोई चीज प्रचलित होती है स्टॉक मार्केट में ना, वो काम नहीं होता। इस क्रिप्टो करेंसी प्रचलित हो गई, नहीं हुआ। उसी तरीके से 2023 से चल रहा है, Recession आने वाला है। मैंने 2023 में भी एक ट्वीट किया था ये कहते हुए कि भैया Recession नहीं, ऑल टाइम हाई आएगा, ऑल टाइम हाई आ गया। इस साल और बड़े प्रचलित तरीके से बातें, अफवाहें फैलाई जा रही हैं, गलतफहमी आपके दिमाग में डाली जा रही है कि मार्केट नीचे जाएगा। इस साल भी मार्केट नीचे नहीं जाएगा, करेक्शन हो सकता है, थोड़ा करेक्शन तो मार्केट में लाजमी है, मार्केट ऊपर गया है, लेकिन करेक्शन की बात हो रही है यहाँ, Recession नहीं कि पूरा मार्केट ढह गया, 16,000 12,000 पे आ गया निफ्टी, ऐसा नहीं होने वाला है। ये कहने वाले लोग आपको एक तरीके से बेवकूफ बना रहे हैं, आपकी पोजीशन उल्टा करवा रहे हैं, आप उल्टी पोजीशन बनाएंगे, ये लोग लिक्विडिटी पाएंगे, लिक्विडिटी पाके मार्केट में सही जगह पोजीशन ऐड करेंगे और मार्केट को और ऊपर ले जाएंगे। यही तरीका है इंस्टीट्यूशनल प्लेयर्स का और बड़े प्लेयर्स का। ध्यान रखिए, गलती मत कीजिएगा। जब तक मार्केट बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स को ब्रीच ना कर दे तब तक मार्केट अभी नीचे नहीं जाने वाला है। इस साल तो बड़े-बड़े इवेंट्स हैं, हमारे देश का इलेक्शन है, यूएस का इलेक्शन है, अभी तो मार्केट थोड़ा नीचे जाके फिर इलेक्शन के टाइम कंसोलिडेट करेगा, इलेक्शन के 2-3 महीने बाद फिर निकलेगा, एक ऑल टाइम हाई देगा, फिर इलेक्शन जब यूएस का होगा तब भी एक ऑल टाइम हाई दे सकता है, या वहां से, वहां से गिरने की कोशिश करे जो नवंबर में। अभी कुछ नहीं होने वाला है, बेवकूफ मत बनिए, लोगों की बातें मत सुनिए, मार्केट में नॉर्मली ट्रेड करते रहिए। मैं तो कहता हूं इन्वेस्ट भी अभी डाउन आए, इन्वेस्ट भी किया जा सकता है।